हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? सो क्लास सिक्स के बच्चों, साइंस की क्लास में बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों आज हम लोग जो हमारा चैप्टर हमें पता है वो हम कवर कर रहे हैं SORTING MATERIALS INTO GROUPS, और हम लोग एक लेक्चर ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। तो दूसरे लेक्चर की शुरुआत करने जा रहे हैं। तो देखो, हम लोग SORTING MATERIALS INTO GROUPS की बातचीत कर रहे हैं और इसमें हम लोग क्या-क्या चीज़ें पढ़ चुके हैं उन्हें देख लेते हैं। फिर आज हम लोग आपके एनसीईआरटी के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो Properties of Materials, जब सब, सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि हमारे सराउंडिंग्स में कितने सारे मटेरियल्स हैं जिनकी अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। जैसे किसी का साइज अलग होता है, किसी का शेप अलग होती है, किसी का कलर अलग होता है, राइट। तो हर मटेरियल की अपनी अलग दुनिया है, अपनी अलग प्रॉपर्टी है, ओके। तो हम लोगों ने हमारी जो लास्ट क्लास हुई थी उसमें हम लोगों ने मटेरियल्स की प्रॉपर्टीज डिस्कस करी थी, जैसे कि अपीयरेंस, जैसे कि हार्डनेस, सॉल्युबिलिटी, ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स कौन से हैं, ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट्स कौन से हैं, ओपेक ऑब्जेक्ट्स कौन से हैं। तो ये हम लोग सब कुछ ये चीज़ डिस्कस करके आए थे, ठीक है। तो अपीयरेंस में हमने क्या-क्या पढ़ा था बच्चों कि देखो ऑब्जेक्ट कैसा है, ऑब्जेक्ट क्या वो शाइनी है, क्या वो लस्चरस है, है ना, हम लोगों ने ये देखा था। तो लस्चरस नॉन लस्चरस के बेसिस पे हम लोगों ने ऑब्जेक्ट्स को रखा था कि कोई ऑब्जेक्ट शाइन कर रहा है या कोई ऑब्जेक्ट शाइन नहीं कर रहा। जैसे मैंने आपको बताया था कि मेटल है, राइट, तो मेटल शाइन करता है, वुड शाइन नहीं करता। हार्डनेस डिस्कस करी थी तो हम लोग इसमें सॉफ्ट एंड हार्ड ऑब्जेक्ट्स को डिस्कस कर रहे थे कि भाई सॉफ्ट ऑब्जेक्ट्स कौन से हो गए, सॉफ्ट ऑब्जेक्ट्स हो गए जैसे soft toys, cotton, hard object जैसे पैन, ग्लास, है ना, ये सारे सॉफ्ट हो गए। देन सॉल्युबिलिटी और इनसॉल्युबिलिटी को भी डिस्कस किया था कि जो सब्सटेंस पानी में घुल जाए वो सॉल्युबल है, जो ना घुल पाए वो इनसॉल्युबल है, राइट। देन हम लोगों ने तीन टाइप के ऑब्जेक्ट्स पढ़े थे, transparent, translucent and opaque. Transparent वो जिनके आर पार हमें दिखता है, याद है इस ग्लास का एग्जाम्पल बताया था कि आर पार दिख रहा है तो ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट, अगर आर पार नहीं दिख रहा है मतलब दिख रहा है पर क्लियरली नहीं दिख रहा तो वो ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट, जैसे कि बटर पेपर, राइट। फिर ओपेक ऑब्जेक्ट्स को भी डिस्कस किया था, तो ओपेक ऑब्जेक्ट्स वो जिनके आर पार बिल्कुल नहीं हमें दिखता है ना, पता ही नहीं है। जैसे अगर यह हैंड रख दिया तो क्या आर पार देख पा रहे हो, नहीं देख पा रहे, क्योंकि ये हैंड एक ओपेक ऑब्जेक्ट हो गया। वैसे ही अगर कुछ कार्डबोर्ड रख दिया तो वो भी क्या हो गया, एक ओपेक ऑब्जेक्ट हो गया। तो ये सब हम लोग हमारी क्लासेस में पिछली क्लास में डिस्कस कर चुके थे। तो इसी के साथ आज के फर्स्ट क्विज की हम शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो क्विज की शुरुआत करते हैं बच्चों। ये रहा क्वेश्चन आपके सामने। Example of opaque objects is या are wood, cardboard, both A and B या ग्लास।
Next question, coconut oil and water is an example of soluble substance, insoluble substance, both A and B या none of these. चलो डिस्कस करते हैं। तो क्वेश्चन आपसे पहला पूछा मैंने एग्जाम्पल ऑफ ओपेक ऑब्जेक्ट। तो बच्चों ओपेक ऑब्जेक्ट कौन से होते हैं जिनके आर पार हम नहीं देख सकते? क्या हम वुड के आर पार देख सकते हैं? नहीं। क्या हम कार्डबोर्ड के आर पार देख सकते हैं? नहीं। क्या हम ग्लास के आर पार देख सकते हैं? जी हाँ, अभी आपको बताया मैंने, है ना, ग्लास दिखाया था ना। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा option C, that is both A and B, क्योंकि ये दोनों ही क्या हैं, वुड और कार्डबोर्ड ओपेक ऑब्जेक्ट्स हैं। अगला क्वेश्चन मैंने आपको आपसे डिस्कस किया है, आपसे पूछा था कि कोकोनट ऑयल एंड वाटर, तो अगर हम वाटर और कोकोनट ऑयल को मिक्स कर दे तो इन दोनों की अलग-अलग लेयर फॉर्म हो जाती है, तो कोकोनट ऑयल वाटर पूरा तरीके से घुलता नहीं है। तो ये किसका एग्जाम्पल हो गया? ये एग्जाम्पल हो गया ऑप्शन बी, इनसॉल्युबल सब्सटेंस का। ठीक है, क्लियर है? चलो तो बच्चों हमारा ये जो चैप्टर है ये खत्म हो गया। अभी हम क्या करेंगे, समरी डिस्कस करेंगे एक बार, और हम लोग आपके एनसीईआरटी के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे आज। तो सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट देखो लिखा हुआ है, objects around us are made up of large variety of materials. तो मैंने आपको ये पॉइंट बताया था कि हमारे सराउंडिंग्स में कितने सारे ऑब्जेक्ट्स हैं, कितने अलग-अलग मटीरियल्स के बने हुए हैं। ओके, फिर हर एक मटेरियल जो है वो खूब सारे ऑब्जेक्ट्स बनाने में काम आता है। जैसे अगर मैं कॉटन की बात करूँ तो कॉटन के सॉक्स बनते हैं, क्लोथ्स बनते हैं, बेडशीट्स बनती हैं, कर्टन्स बनते हैं, बहुत ऑप्शंस होते हैं। ओके, हर एक मटेरियल की अलग-अलग प्रॉपर्टी होती है। कुछ मटेरियल शाइनी होते हैं, लस्चरस होते हैं, वाइल कुछ नहीं होते। कुछ सॉफ्ट होते हैं, कुछ हार्ड होते हैं, कुछ सॉल्यूबल होते हैं, कुछ इनसॉल्यूबल होते हैं। ठीक है, कुछ ट्रांसपेरेंट होते हैं, आर पार दिखता है, कुछ ट्रांसलूसेंट होते हैं जिनके आर पार इतना क्लियरली नहीं दिखता, और कुछ होते हैं ओपेक। ठीक है, तो ये सारा हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं आपके एनसीईआरटी के क्वेश्चंस का डिस्कशन। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, name five objects which can be made from wool. तो वूल से बनने वाले पाँच ऑब्जेक्ट्स का हमें नेम बताना है। चलो तो फर्स्ट डिस्कस करते हैं। फर्स्ट ऑब्जेक्ट हो गया टेबल।
टेबल वुड की बनी हुई होती है। देन चेयर, चेयर वुड का बना हुआ होता है। देन अगर हम दरवाजों की बात करें तो डोर वुड के बने हुए होते हैं। देन और क्या हो सकता है, बोट, बोट भी वुड का बना हुआ होता है। और एक और ऑब्जेक्ट बता दो, चलो सोचो सोचो सोचो, बेड, बेड भी किसका बना हुआ होता है, वुड का, है ना। तो वुड से बनने वाले पांच ऑब्जेक्ट्स हमसे पूछे, हमने बता दिए, table, chair, door, boat, bed, right. अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि कॉटन से बनने वाले कोई भी दो ऑब्जेक्ट्स बताओ तो आप बता सकते हो, है ना। सोच के रखना, आपको पता होगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Select those objects from the following which shine. तो हमें वो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं जो कि शाइन करते हैं। Glass bowl, plastic toy, steel spoon, cotton shirt. अच्छा, क्या ग्लास बोल, क्या अगर कांच का बोल रखा है वो शाइन करता है? बिल्कुल शाइन करता है ग्लास बोल। क्या प्लास्टिक का टॉय अगर सामने रखा है तो वो शाइन करेगा? नहीं। क्या स्टील का चम्मच आपके सामने रखा है वो शाइन करेगा? हाँ जी, बिल्कुल करेगा। स्टील स्पून भी शाइन करता है। क्या कॉटन की शर्ट अगर आपने पहनी हुई है वो शाइन करती है? नहीं, तो कॉटन की शर्ट शाइन नहीं करती। Glass bowl, steel spoon shine करता है, plastic toy, cotton shirt shine नहीं करती। ठीक है, क्लियर है? चलो, match the objects given below with the material from which they could be made. अच्छा, हमें मैच करना है यहाँ पे। ओके, अच्छा यहाँ पे एक पॉइंट और क्या ध्यान रखना है कि कोई एक ऑब्जेक्ट जो है वो एक या एक से ज्यादा मटेरियल का भी बना हुआ हो सकता है। तो यहाँ पे देखो ऑब्जेक्ट्स क्या क्या दिए हुए हैं, book, tumbler, chair, toy, shoes. Materials क्या क्या दिए हुए हैं, glass, wood, paper, leather, plastic. ठीक है, तो देखो बुक की बात करते हैं, तो बुक किस चीज की बनी हुई है? क्या ग्लास की बनी हुई है, क्या वुड की बनी हुई है, क्या पेपर की बनी हुई है? तो पेपर की तो बनी हुई होती है, ठीक है। क्या लेदर की बनी हुई है, क्या प्लास्टिक की बनी हुई है? नहीं, बुक सिर्फ पेपर की बनी हुई होती है, ठीक है। टम्बलर की बात करते हैं, ठीक है, टम्बलर जिसमें हम पानी रखते हैं, ग्लास का बना हुआ होता है, हो सकता है, वुड का नहीं, पेपर का नहीं, लेदर का नहीं, प्लास्टिक का हाँ, प्लास्टिक का बना हुआ हो सकता है। चेयर की बात करते हैं, तो चेयर ग्लास की होती है क्या? नहीं। वुड की होती है? हाँ होती है। पेपर की होती है चेयर? नहीं। लेदर की होती है? नहीं। प्लास्टिक की चेयर होती है? हाँ, प्लास्टिक की चेयर होती है।
ठीक है, नेक्स्ट टॉय। टॉय ग्लास का बना हुआ हो सकता है, टॉय जो है वो ग्लास का बना हुआ हो सकता है, हो सकता है वुड का हो सकता है, पेपर का नहीं, लेदर का नहीं, प्लास्टिक का हो सकता है। तो देखो यहाँ पे टॉय जो है वो ग्लास का भी बना हुआ हो सकता है, वुड का भी बना हुआ हो सकता है, प्लास्टिक्स का भी बना हुआ हो सकता है। ठीक है, शूज की बात करते हैं तो शूज ग्लास के होते हैं क्या, वुड के होते हैं, पेपर के नहीं, लेदर के, हाँ लेदर के शूज होते हैं। क्या शूज प्लास्टिक के होते हैं? नहीं। पेपर, वुड, ग्लास, प्लास्टिक इनके नहीं होते, लेदर के होते हैं। तो ये हमारा इसका थर्ड क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक है, देख लो आप एक बार इसको। चले आगे, चलो। State whether the statements given below are true और फॉल्स। तो हमें बताना है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट ट्रू है, कौन से स्टेटमेंट फॉल्स है। सबसे फर्स्ट दिया हुआ है stone is transparent while glass is opaque. तो पत्थर ट्रांसपेरेंट होता है लेकिन ग्लास ओपेक होता है, तो ये स्टेटमेंट तो फॉल्स है। उल्टा दिया हुआ है, स्टोन ओपेक होता है, स्टोन के आर पार थोड़ी दिखता है, ग्लास ट्रांसपेरेंट होता है। ठीक है, नेक्स्ट है नोटबुक में लस्चर होता है लेकिन इरेजर में नहीं होता। तो नोटबुक में लस्चर, क्या नोटबुक शाइन करती है? क्या इरेजर शाइन करता है? नहीं, ऐसा थोड़ी होता है, नोटबुक थोड़ी शाइन करती है। False. Okay, chalk dissolves in water. अगर पानी में आपने चॉक को डाल दिया तो क्या वो डिसॉल्व होगी? नहीं, वो पूरी तरीके से डिसॉल्व नहीं होगी। False. Piece of wood floats on water. लकड़ी का टुकड़ा पानी पे तैरता है। अगर हम बोट की बात करें, बोट भी क्या है, लकड़ी का टुकड़ा ही है, क्या वो पानी पे तैरता है? बिल्कुल तैरता है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट आपका हो गया true. Next, sugar does not dissolve in water. क्या चीनी पानी में घुलती है? हाँ, लेकिन यहाँ दिया हुआ है कि चीनी घुलती नहीं है, तो ये स्टेटमेंट फॉल्स हो गया। चीनी तो घुलती है पानी में, है ना। नेक्स्ट, ऑयल पानी में मिक्स हो जाता है। क्या ऑयल वाटर में मिक्स हो जाता है? फॉल्स। ऑयल वाटर में मिक्स नहीं होता। ऑयल और वाटर की अलग-अलग लेयर आ जाती है, इनसॉल्यूबल है। Sand settles down in water. क्या मिट्टी पानी में नीचे सेटल हो जाती है? बिल्कुल। ठीक है, अगर आप पानी लो और उसमें मिट्टी डालो, आप देखोगे मिट्टी जो है वो नीचे जाके सेटल हो जाती है। Next, vinegar dissolves in water. तो ये भी ट्रू है, जो सिरका होता है ना, विनेगर, वो पानी में डिसॉल्व हो जाता है। ठीक है, क्लियर है, देख लीजिए एक बार इनको।
चलें आगे, चलो। Given below are the names of some objects and materials. Okay, तो यहाँ पे कुछ हमें ऑब्जेक्ट्स दिए हुए हैं, water, basketball, orange, sugar, globe, apple and earthen pitcher. Earthen pitcher बच्चों मटका, ठीक है। हमें इन्हें ग्रुप करना है as round object and other shapes, eatables and non eatables. तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे राउंड शेप्ड की, देन अदर शेप्ड की, देन हम बात करेंगे ईटेबल्स की, इनमें से हम क्या खा सकते हैं और क्या नहीं खा सकते। देख रहे हो आप किस तरीके से हम लोग क्लासिफाई कर रहे हैं ऑब्जेक्ट्स को। ओके, तो क्या वाटर राउंड है? नहीं। क्या बास्केटबॉल राउंड है? यस। क्या ऑरेंज राउंड है? यस। क्या शुगर राउंड है? नो। क्या ग्लोब राउंड है? यस। क्या एप्पल राउंड है? यस। क्या अर्दन पिचर राउंड है? मटका, मिट्टी का घड़ा? यस। अर्दन पिचर भी राउंड है, ठीक है। Okay, other shaped, water other shape में आ सकता है, वाटर की कोई शेप ही नहीं है। बास्केटबॉल ऑरेंज राउंड हो गया, शुगर भी अदर शेप में आ गई, कोई भी शेप हो सकती है, है ना। ग्लोब, एप्पल, अर्दन पिचर सब किस में आ गए? राउंड में। ईटेबल्स की बात करते हैं तो क्या वाटर ईटेबल है? बिल्कुल, हम वाटर को लेते हैं ना। क्या बास्केटबॉल ईटेबल है? नो। क्या ऑरेंज ईटेबल है? Yes. Sugar eatable? Yes. Globe eatable? No. Apple eatable? Yes. Earthen pitcher eatable. Earthen pitcher को थोड़ी खा जाते हैं, है ना, अर्दन पिचर को नहीं खाते। नॉन ईटेबल में आ जाओ, non eatable basketball non eatable, orange eatable, sugar eatable, globe non eatable, apple eatable, earthen pitcher non eatable. Earthen pitcher को थोड़ी खाते हैं, ठीक है। तो ये हमारे इसके दोनों पार्ट्स आंसर हो गए। ऑल राइट, देख लीजिए एक बार इसको। चलें आगे, चलो next question. List all items known to you that float on water. Check and see if they will float on oil और केरोसिन। तो हमें कुछ आइटम्स यहाँ पे बच्चों लिखने हैं जो कि पानी पे फ्लोट करते हैं, ठीक है। तो फ्लोट ऑन वाटर एक टेबल बना लेते हैं। तो देखो पानी पे क्या क्या फ्लोट करता है। पेपर फ्लोट करता है, ठीक है। इसके अलावा और लकड़ी, वुड फ्लो करता है। वुड के बाद अगर एक प्लास्टिक की शीट है वो भी फ्लोट करती है, पतली प्लास्टिक की शीट, तो thin plastic sheet floats on water. Wax की अगर मैं बात करूं तो बच्चों वैक्स भी वाटर पे फ्लोट करती है। बर्फ की बात करूं अगर, आइस भी वाटर पे फ्लोट करती है। अगर मेरे पास थर्मोकोल है, थर्मोकोल भी वाटर पे फ्लोट करता है, ठीक है। एक और कोई भी लिख लेते हैं, ऑयल, ऑयल भी वाटर पे फ्लोट करता है, ठीक है, ऑयल भी वाटर पे फ्लोट करता है, ठीक है। अब हम चेक करते हैं, okay, if they will float on oil और केरोसिन। तो अब ऑयल की बात करते हैं, फिर हम लोग केरोसिन की बात करेंगे। अब यहाँ पे ये हमारे पास क्या है, कुछ मटेरियल्स हैं, one two three four five six seven, seven materials हैं, ठीक है, जो कि पानी पे फ्लोट करते हैं। अब हमें चेक करना है क्या इनमें से कौन कौन से ऑयल पे करते हैं, कौन कौन से केरोसिन पे फ्लोट करते हैं। तो पेपर ऑयल पे करता है क्या? पेपर ऑयल पे फ्लोट करता है। वुड ऑयल पे फ्लोट करता है? नहीं, वुड ऑयल पे फ्लोट नहीं करता, ठीक है। देन थिन प्लास्टिक शीट, तो थिन प्लास्टिक शीट जो है वो ऑयल पे फ्लोट करती है, ठीक है। वैक्स की बात करूं तो वैक्स भी ऑयल पे फ्लोट करता है, ओके। देन थर्मोकोल की बात करूं तो थर्मोकोल भी ऑयल पे फ्लोट करता है, ठीक है। अच्छा अच्छा एक बात बता दूं बच्चों, वुड देखो कभी-कभी फ्लोट करता है, कभी-कभी नहीं भी करता है ना। अगर बहुत ही हल्का होगा तो वो कर जाएगा, भारी होगा बहुत तो वो नहीं हो सकता है ना भी करे, ठीक है। तो हम लोग इन मटेरियल्स को रखते हैं जो ऑयल पे फ्लोट करते हैं। केरोसिन की बात करूं तो बच्चों चलो एक काम करते हैं, यहाँ पे लाइट वुड लिख लेते हैं, लाइट वुड लिख लेते हैं कि हाँ हल्का वुड फ्लोट करता है। केरोसिन की बात करते हैं तो देखो केरोसिन पे पेपर फ्लोट करता है, थर्मोकोल फ्लोट करता है और plastic sheet, thin plastic sheet float करती है। बाकी वुड फ्लोट नहीं करता और वैक्स भी फ्लोट नहीं करती। तो ये हमारे तीन यहाँ पे कैटेगरीज हो गए, कौन से फ्लोट करते हैं पानी पे, कौन से ऑयल पे, कौन से केरोसिन पे, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। Find the odd one out from the following. Odd one out बताना है। तो फर्स्ट है chair, bed, table, baby, cupboard. तो यहाँ पे ऑड वन कौन हो गया? बेबी, क्योंकि बाकी तो सब किसके हो गए? वुड के बने हुए हो गए। चेयर, बेड, टेबल, कबर्ड सब वुड के बने हुए हैं, बेबी थोड़ी वुड का बना हुआ है। नेक्स्ट है rose, jasmine, boat, marigold, lotus. तो यहाँ पे बोट आपका ऑड वन हो गया क्योंकि रोज, जैस्मिन, मैरीगोल्ड, लोटस सारे फ्लावर्स हो गए। नेक्स्ट है aluminium, iron, copper, silver, sand. तो यहाँ पे सैंड आपका ऑड वन हो गया क्योंकि बाकी एल्यूमिनियम, आयरन, कॉपर, सिल्वर ये सारे मेटल्स हो गए।
नेक्स्ट है sugar, salt, sand, copper sulphate. तो आपका सैंड यहाँ पे ऑड वन आउट हो गया क्योंकि सैंड जो है वो पानी में सॉल्यूबल नहीं है। शुगर, सॉल्ट, कॉपर सल्फेट सब पानी में सॉल्यूबल है, ठीक है। तो ये हमारा इसका आंसर हो गया। ऑल राइट, तो बच्चों ये रहे आपके सारे एनसीईआरटी के क्वेश्चंस के सॉल्यूशन। चलो शुरू करते हैं हमारा second quiz. Example of soft material is या are soft toy, cotton, both A and B या कुकिंग यूटेंसिल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Example of translucent substance is या are glass, water, butter paper या वुड। चलो डिस्कस करते हैं। तो एग्जाम्पल ऑफ सॉफ्ट मटेरियल, तो सॉफ्ट मटेरियल बच्चों सॉफ्ट टॉय भी हो गया, कॉटन भी हो गया, करेक्ट आंसर हो गया option C that is both A and B. Cooking utensil soft नहीं है, राइट। नेक्स्ट है एग्जाम्पल ऑफ ट्रांसलूसेंट सब्सटेंस। तो ट्रांसलूसेंट वो होता है जिसके थ्रू क्लियरली नहीं दिखता। ग्लास वाटर के थ्रू क्लियरली दिखता है, वो ट्रांसपेरेंट है, वुड ओपेक है। तो ट्रांसलूसेंट हो गया आपका option C that is butter paper, ठीक है, क्लियर है। ऑल राइट, तो बच्चों एक बार अपना टाइम टेबल देख लीजिए। तो तीन बजे आपकी वैदिक मैथ्स की क्लास होती है, चार बजे मैथ्स की, पाँच बजे साइंस, छः बजे मैथ्स और सात बजे साइंस की क्लास अगेन, ठीक है। तो आपकी मंडे टू सैटरडे ये डेली क्लासेस होती हैं। ओके, तो इसी के साथ हमारा sorting materials into groups chapter खत्म हो चुका है। एनसीईआरटी के क्वेश्चंस डिस्कस हो गए हैं। I hope.